नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अशोक वर्मा, आप देख रहे हैं TV twenty news. TV twenty news पर खबरों का सिलसिला जारी है, बने रहिए हमारे साथ।
एक दिन पूर्व ही जिले के मेहनाजपुर क्षेत्र में दक्षिण पूर्व दक्षिण का पूरा गाँव में आवास आवंटन को लेकर हो रही बैठक के दौरान एक पक्ष द्वारा की गई ताबड़तोड़ फायरिंग में जहाँ एक युवक की मौत हो गई थी, वहीं दो अन्य भी गोली लगने से घायल हो गए थे। इस सनसनीखेज घटना के बाद खुद एसपी भी मौके पर पहुँचे थे और पुलिस की चार टीमें गठित कर मुख्य आरोपी की तलाश में लगाई थी। फायरिंग में तरवा थाना के जामुडी गाँव निवासी हिमांशु सिंह की मौत हो गई थी, जबकि पूरब का पुरा निवासी तवेंद्र सिंह मुन्ना और सोनबरसा गाँव के प्रदीप सिंह घायल हो गए थे। एसपी सिटी शैलेंद्र लाल ने बताया कि इस सिलसिले में आज सुबह कचहरी के पास से मुख्य आरोपी जितेंद्र यादव को पकड़ लिया गया और उसको लेकर के घटना में प्रयुक्त बंदूक बरामद करने के प्रयास के दौरान आरोपी ने झाड़ियों में छुपा कर रखी बंदूक कई बंदूक के साथ रखे कट्टे की पुलिस टीम पर फायर कर भागना चाहा। जवाबी कार्रवाई में पुलिस ने भी गोली चलाई जो उसके दाहिने पैर में लगी और वह घायल हो फिर से पकड़ा गया। उन्होंने बताया कि शेष आरोपियों को भी शीघ्र गिरफ्तार कर लिया जाएगा। मामले में अपर पुलिस अधीक्षक नगर शैलेंद्र लाल ने क्या कुछ कहा है, सुनिए।
आज सुबह मैनाजपुर पुलिस के द्वारा कल मैनाजपुर में हुई हत्या के अभियुक्त जितेंद्र यादव को कचहरी के पास से हिरासत में लिया गया और हत्या में प्रयुक्त असला की बरामदगी के लिए इसको ले जाया गया। वहां पर जितेंद्र यादव द्वारा झाड़ियों में रखी बंदूक के साथ तमंचे से पुलिस के ऊपर फायरिंग करी गई व वहां से भागने का इसके द्वारा प्रयास किया गया। पुलिस के द्वारा आत्मरक्षार्थ व कंट्रोल फायरिंग करी गई, जिसमें जितेंद्र यादव के दाहिने पैर में गोली लगी है व इसको पुनः पकड़ लिया गया है। प्राथमिक उपचार के बाद जितेंद्र यादव को जिला चिकित्सालय इलाज के लिए भेज दिया गया है व इसके बाकी साथियों की गिरफ्तारी के प्रयास जारी हैं। शीघ्र ही उन सभी की गिरफ्तारी भी करी जाएगी।